वेल्कम बैक डू मेश्र कुमावस क्लास चैनल एक और अन्बोक्सिंग वीडियो के साथ मैं आ गया हूँ आपके सामने और आप देख पा रहे हैं कि फिलिपकार्ट से हमने एक ओडर मंगा लिए है न्यू और जैसा कि इसके उपर लिखा भी है कि डू नोट ओपन दा बैग फाउंड डैमेज तो हम इसके पहले तो जो सभी कॉर्णर्स को या साइज को चेक कर लेते हैं कि कहीं से यह फटा हुआ तो नहीं है अगर बिल्कुल सही है तो ठीक है और जैसा कि देख पा रहे हैं कि कागज के अंदर आजकर पैगिंग आ लिए जो कि बहुत अच्छा चलो देखते हैं फिर हम इसको अभी ऑपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें किस तरह का आइTEM है वो हमें मिला है तो यह हम उपन कर रहे हैं और आपन करने के बाद जो हमें सबसे पहली चीज़ जो इसमें से मिलती है वो एक बिल है और बिल तो ज english हैॉर इसको चौटा सा और इस बोक्स पर लिखा है हैंडी चोपर मीनी इको तो यह जो बोक्स है इसमें पीजन की यह ब्रैंडिंग है पीजन का प्रोड़क्ट है तो काफी ब्रोसे मंद है और इसमें देखें तो इसकी जो कॉंटिटी की बात करें तो वो 400 ml जो है इतने इसकी कॉंटिटी है और अब इसको उपन कर रहे हैं तो देखते हैं कि जैसा हमने ओर्डर किया था बिल्कूल वैसा ही है यह तो यह कलर मुझे काफी इंट्रेस्टिंग लगा तो मैंने इसी को ही बाइक किया फिर तो चलो इसका यह पूरेची नठा देते हैं और देखते हैं कि सबसे पहले तो इसका मैटिरियल जो है वो मैंने सोचा था कि काँच होगा लेकिन यह गलास नहीं है यह हार्ड प्लास्टिक है इसके लावा यह लिड दी हुई है और इसके अंदर यह है एक ब्लेड जो की काफी शाप है और इसमें बहुत इस सिंपल मैकेनिजम का यूज हुआ है और इसके लिड के अंदर यहां एक फ्रेम दिया हुआ है तो इसको इससे अटेच करना होता है और इसके साथ यहां पर एक रोप दी होती है जिसको आपको खींचना होता है तो जैसा पुराने टोईज में होता था यह एक बटन नहीं है यह सिर्फ एक लोगो ही है ब्रैंडिंग नेम है तो काफी इजी इसकी मेकनिजम है और इसको देखेंगे किस तरह से काम करता है और यहां पर भी इसके नीचे भी पीजन की जो एक ब्रैंडिंग दी हुई है तो अभी तयार है इसको चॉप करने के लिए हमने इसमें डाल दिया है कुछ टमाटर और कुछ हरी मेर्च और यह जो सौकेट है हमें इसको फिक्स कर लेते हैं यह फिक्स कर ले नहीं है चलो हम इसको अब जो है ग्रैंड करके देखते हैं कि किस इन चार वर्क करने के बाद हम इससे देख रहे हैं कि किस तरह से यह निकलता है और यह आप देख पारें कि किस तरह से पूरा स्टफ जो हमारा वो चौप हो गया तो अब इस ब्लेड को तो हम निकाल सकते हैं इसकी जूरुत नहीं है बड़ा सिंपल एजी ट्रिक है असानी से उठाना ही होता है तो इसको हम कर देता है साइड में और चम्मच से हम देखते हैं कि सको इकठा करते तो काफी कलरफुल एक हाम पर इस प्र प्रॉड़क्त के साथ जा सकते हैं